Sushant Singh Rajput सुसाइड केस की जांच में जुटी सीबीआई ने अपनी पूछताछ की शुरुआत मुंबई में सुशांत के Cook Neeraj से की। सीबीआई ने नीरज से 5 घंटे से अधिक समय तक पूछताछ की। नीरज के द्वारा सीबीआई को दिया गया बयान लगभग मुंबई पुलिस को दिए गए बयान के जैसा ही था। Neeraj सिंह ही वो शख्स था जिसने सुशांत को आखिरी बार जीवित अवस्था में देखा और पहली बार मुर्दा। सीबीआई की पूछताछ में नीरज ने बताया कि मौत से चंद घंटे पहले ही उसने सुशांत को जूस पीने के लिए दिया था। 5 घंटे से अधिक चली पूछताछ में नीरज ने रिया के बारे में बताते हुए कहा कि 8 जून को रिया ने नीरज से उसके कपड़े 2 बैग में पैक करने के लिए कहा था। उसके बाद से ही रिया का कोई अता पता नहीं था। नीरज ने सीबीआई को यह भी बताया कि 13 जून की रात को सुशांत के चेहरे पर किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं नजर आ रही थी। सुशांत ने नीरज से जूस मांगा और वह पूरी तरह से नॉर्मल अवस्था में थे। 14 जून को जब सुशांत का दरवाजा देर तक नहीं खुला तो उसने इसकी जानकारी सिद्धार्थ पिठानी को दी और कमरे का ताला तोड़े जाने से पहले तक वह दरवाजे पर दस्तक देता रहा। नीरज सिंह के द्वारा सीबीआई की पूछताछ में अभी और भी राज खुल सकते हैं, जिससे सुशांत सिंह सुसाइड केस की गुत्थी सुलझ सकती है।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को तुरंत Subscribe करें।